तो गाइस यहाँ पर ambuja cement में ऑलमोस्ट जिस समय मैं वीडियो बना रहा हूँ चार परसेंट से ज़्यादा इस समय गिर चुका है। एंड अगर आप ऊपर पे लेके फंस गए हैं तो सबसे पहले तो भाई नीचे कमेंट कर दो किस लेवल पे लेकर फंस गए हैं, ताकि मैं कमेंट सेक्शन में आपका रिप्लाई कर पाऊँ आगे करना क्या है। एंड Disclaimer जो बता रहा हूँ only for education purpose. And बिल्कुल यहाँ पे बाइंग लेवल भी देखकर जाऊँगा जहाँ पे आप इस स्टॉक को खरीद सकते हैं अगर अभी तक आपने खरीदा ही नहीं है। तो यहाँ मैंने ambuja cement का चार्ट पैटर्न ओपन किया है एंड यहाँ पे अगर मैं मैकडी भी दिखाऊं तो मैकडी काफ़ी ओवरबॉट जोन में जा चुका है। एंड अगर ये लाइन जैसे क्रॉस होते हैं तो जो कि है सेल का सिग्नल, ठीक है। बाकी मैकडी के ऊपर मैं इतना बहुत ज़्यादा बात नहीं करता हूँ, मेन मेनली होता है आरएसआई। आरएसआई चला गया था हाईली ओवरबॉट जोन में, तो एक प्रॉफिट बुकिंग आना बहुत ज़्यादा लाजमी था। एंड ये मैं काफ़ी टाइम से बोला था कि सीमेंट सेक्टर में आप जो है थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग पर ध्यान दे सकते हैं, ठीक है। अब देखो सीन ऐसा है, चार्ट पैटर्न बुलिश है, ठीक है। जब तक मेरा स्टॉप लॉस इसमें जो भी मैं देके जाऊंगा अभी कि भाई ये स्टॉप लॉस आप लगा सकते हैं, अगर वो नहीं करता है तो I am bullish in the stock and ऊपर को फिर से शूटअप हो सकता है, ठीक है। बाकी जो है रात को फेड की मीटिंग भी है, तो अगर जैसे भी रहेगा पॉजिटिव नेगेटिव जो भी रहेगा हमारा फर्स्ट हाफ में कल रिएक्शन हो जाएगा उस चीज़ का। एंड सेकेंड हाफ से जो है ambuja cement में कल रिकवरी आ सकती है, ठीक है, चांसेस हैं इस चीज़ के। अब यहाँ पे सीन ऐसा है, अगर तो आपने इसको प्योरली लॉन्ग टर्म के बेसिस के लिए लिया है, at least for five years plan है कि हाँ अगले पाँच साल में होल्ड करने का प्लान कर रहा हूँ, तो yes you can hold it without any tension, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आपका ऐसा था कि भाई यहाँ नीचे नीचे लिया था एंड सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिए लिया था तो उनको क्या करना है, एंड अगर ऊपर पे लेके फंस गए हो एंड शॉर्ट टर्म के लिए लिया था तो उनको क्या करना है, वो ध्यान से सुन लो आप। भाई गाइस एक चीज़ बता देता हूँ, मैंने आप लोगों के लिए पैसा Telegram चैनल बनाया जो कि फिलहाल तो फ्री है बट बाद में इसको पेड कर जाएगा। तो आपके लिए ऑफर है कि इन केस आज आप इस चैनल को ज्वाइन कर लेते हैं तो लाइफ टाइम आपके लिए चैनल फ्री हो जाएगा। तो क्वेश्चन है, जाना Telegram पर सर्च करना आपको vizu stock market hints, ये चैनल मिल जाएगा जिसमें फोर्टीन थाउजेंड ज़्यादा सब्सक्राइबर एंड मेरा थोड़ा लगाओ उसी को ज्वाइन करना भाई, ठीक है। एंड देखो मिलता क्या है, जो भी शेयर लेता हूँ ना यहाँ पे आके बता देता हूँ भाई ये खरीद रहा हूँ खरीद लो, ठीक है। यहाँ पे देखो केपीआई लेता है एक सौ बाईस रुपये चालीस लेते क्लियरली बता भी दिया था आपके सामने सब कुछ है भाई, सिक्स एट्टी थ्री परसेंट के रिटर्न, ठीक है। चार हज़ार नौ सौ लगा के तैंतीस हज़ार के मालिक बन चुके हैं। तो इस टाइप की कॉल्स आपको फ्री में मिल रही हैं, फटाफट जाके चैनल को ज्वाइन कर लो, बाद में पेड़ रहेगा मत बोलना फिर मुझे। अब यहाँ पे दोबारा चार्ट पैटर्न पे आते हैं एंड ओके गिरावट बढ़ती जा रही है एंड जिसमें मैं वीडियो बना रहा था उस समय साढ़े चार परसेंट था, वहाँ से एक परसेंट और गिर गया, तो मार्केट में थोड़ा सा डाउन मूवमेंट आ गई है एक्चुअली। तो अभी देखो सीन ऐसा है, यहाँ पर एक बार को ये स्टॉप लॉस होंगे सबके ऑब्वियसली ये वाला जो है। उससे पहले मैं एक चीज़ दिखा देता हूँ, देखो जब बड़ा था तो अच्छे वॉल्यूम के साथ बढ़ा है एंड जब गिरा है तो इतना वॉल्यूम है नहीं अभी मार्केट में, ठीक है। तो ऐसा देखा जा रहा है, ऐसा लग रहा है देखने से कि ये शायद एक फेक सेलिंग भी हो सकती है वीक हैंड्स को निकालने के लिए। बट अगर आप ये चार्ट पैटर्न देखेंगे, ठीक है, मैं एक चार्ट पैटर्न ड्रॉ करता हूँ, ये होती है ग्रीन कैंडल, ठीक है, ऊपर से बनती है इस टाइप की थोड़ी सी कैंडल एंड बनती है एक रेड कैंडल, ठीक है, इसको रेड कैंडल मानो। तो इसके बाद अगर आप देखो ना प्राइस नीचे जाता है, तो ये कौन सा पैटर्न है अगर आप बता सके तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, देखते हैं कितना आता है आपको कितना नहीं। तो ये चार्ट पैटर्न का नाम आप बता सकते हैं। तो ये चार्ट पैटर्न अगर बनता है तो ये बेरिश चार्ट पैटर्न होता है। तो अगर ऐसा कुछ बनेगा तो obviously there will be bearish sign. तो आप देखो सीन ऐसा है कि यहाँ पे जो ये सबके स्टॉप लॉस होंगे तो एक बार को हो सकता है कटवाने के लिए यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट करवाने के लिए लाया जाए नीचे। तो थोड़ा सा अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो स्टॉप लॉस रख सकते हैं यहाँ पे, जो कि बनता है आपका four nine four nine zero बनता है। बट अगर इतना बड़ा स्टॉप लॉस नहीं अफोर्ड कर सकते तो फोर नाइन्टी फाइव। बाकी मेरी तरफ से स्टॉप लॉस रहेगा भाई चार सौ नब्बे। अफोर्ड कर सकते हो अगर 490 का लॉस देखना, ठीक है, 490 तक जाता है और बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती आपको, तो 490 का मेरी तरफ से आप लोग के लिए स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है। अगर ये स्टॉप लॉस बच गया तो ये सीधे शूटअप होगा एंड जो है 600 वाले लेवल जो है वो भी क्रॉस करके ऊपर को जाएगा इसी मंथ के अंदर अंदर ही। बट ये स्टॉप लॉस सेव होना जरूरी है, ठीक है। अगर 490 का लेवल टूटा एक बार को इस स्टॉक से एग्जिट हो जाना, ये मेरी राय रहेगी आपके लिए, ठीक है। एंड सेकेंडली और एक चीज़ मैं बताता हूँ, अगर आपने यहाँ नीचे पे लेकर रखा है एंड प्रॉफिट हो रहा है आपको, तो I will recommend at least forty fifty percent profit book कर लो अभी, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर नीचे जाता है एंड 490 को तोड़ के नीचे को जाता है तो अपना जो बचा हुआ वो प्रॉफिट भी निकाल लेना, ठीक है। एंड सेकेंडली अगर आप यहाँ ऊपर पे लेके फंसे हैं तो आप लोग को तो मैंने स्टॉप लॉस दे ही दिया है। एंड अगर आप न्यू बाइंग करना चाहते हैं, कोई भी आप में से कोई नई बाइंग करना चाहता है तो भाई आप लोग बाई करेंगे इस लेवल के अबव। अगर आप देखेंगे तो ये 585 से एग्जैक्ट पलटा है, ठीक है। तो ये ऑब्वियसली ये जो uh, पाँच रुपये का जो डिफरेंस होता है ये हमेशा साइकोलॉजिकल लेवल रहते हैं, तो कभी ना कभी यहाँ से पलटना होता ही है इनको, ठीक है। तो अगर ये 585 को क्रॉस करके जो है एटलीस्ट 15 मिनट के लिए जो है दो कैंडल जो है 15 मिनट के अबव क्लोज करता है, तो जो भी उन कैंडल्स का हाई होगा उनमें से जो भी उसके अबव आप इसको बाई कर लेना। एंड आपका टारगेट जो रहेगा वो रहेगा 5% का। एंड स्टॉप लॉस आपका जो रहेगा, स्टॉप लॉस थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है यहाँ पे। स्टॉप लॉस वैसे तो मैं बोलने को ये बोलता कि 569 का रखना, बट क्योंकि यहाँ पे रिस्क ज़्यादा है इसलिए मैं यहाँ पे बोलूँगा कि स्टॉप लॉस लेना है तो अपने हिसाब से आप लीजिए, ठीक है। अगर आप हज़ार रुपये का लॉस अफोर्ड कर सकते हैं तो उस हिसाब से स्टॉप लॉस लगाइए। बाकी अगर मुझसे जाना चाहते हो कि मेरा मैं क्या देना चाहता हूँ स्टॉप लॉस, तो मैं दूंगा 560 का। इसके पीछे लॉजिक मत पूछना क्योंकि 560 का बहुत सोच समझ के दिया है। एंड अगर आपको पूछना ही है, जानना ही है 560 का स्टॉप लॉस क्यों दिया गया है, Telegram पे मेरे को मैसेज कर सकते हो, मैं बता भी दूंगा, ठीक है। तो ये सीन है। एंड अभी वीडियो को यहीं पर रुकते हैं, तब तक बाय। हो विशाल सुशील, टाटा।